इस क्वेश्चन में हमें एक सर्कल दिया है, कुछ ऐसे, इसका सेंटर ए मान लेते हैं। डायमीटर गिवन है 40 सेंटीमीटर। डायमीटर मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस 40 सेंटीमीटर गिवन है। हमें एक कॉर्ड दिया है जिसका लेंथ है 20 सेंटीमीटर। मैं मान लेता हूँ एक कॉर्ड है ये ग्रीन वाली BC, इसका लेंथ मुझे 20 सेंटीमीटर गिवन है। हमें माइनर आर्क निकालनी है। माइनर आर्क होगी मेरी ये ऑरेंज वाली, यानी हमें ऑरेंज वाली की लेंथ निकालनी है। आर्क की लेंथ निकालने के लिए हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं r is equal to L by theta. R होता है रेडियस, ये तो हमें पता है क्योंकि डायमीटर 40 सेंटीमीटर है। थीटा होता है एंगल, यहाँ पे एंगल होगा ये बी ए सी, ये वाला एंगल होगा। और एल होती है लेंथ ऑफ आर्क, यानी यहाँ पे माइनर आर्क की लेंथ, ये ऑरेंज वाली, ये एल होगी। ये हम निकालते हैं। पहले हम ये एंगल निकालते हैं थीटा। अब हमें पता है डायमीटर है 40 सेंटीमीटर, तो रेडियस क्या होगा, इसका आधा यानी 20 सेंटीमीटर। अब जो ए बी लेंथ है ये मेरा रेडियस है, सेंटर से एक सर्कल के पॉइंट पे टच कर रही है, तो A B is equal to radius 20 centimetre. ऐसे ही ए सी रेडियस है मेरा, ए सी भी 20 सेंटीमीटर आएगा। और बी सी जो है ये मुझे 20 सेंटीमीटर गिवन है मेरा कॉर्ड की लेंथ, यानी ए बी सी ट्रायंगल में मेरे तीनों साइड की लेंथ इक्वल है। इसका मतलब ए बी सी जो ट्रायंगल है मेरा वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है क्योंकि सारी साइड्स इक्वल हैं। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल में मेरे सारे एंगल 60 डिग्री होते हैं, यानी ये angle A, angle B, angle C, ये तीनों 60 डिग्री होंगे। हमें तो ये एंगल ए से मतलब है, तो मेरा एंगल बी ए सी 60 डिग्री हो गया, यानी हमारा ये वाला एंगल, ये ऑरेंज वाला, ये 60 डिग्री हो गया। हमें ये निकालना था। थीटा की वैल्यू आ गई मेरी 60 डिग्री। अब इस फॉर्मूले में मुझे आर पता है, थीटा पता है, पर थीटा रेडियंस में है। हम पहले इसे रेडियंस में कन्वर्ट करते हैं, फिर मेरे एल की वैल्यू आ जाएगी। अब थीटा है 60 डिग्री, रेडियन होता है मेरा पाई बाय वन एट्टी इंटू degree. यहाँ पे डिग्री की जगह डालता हूँ मैं 60, तो थीटा आ जाएगा मेरा पाई बाय थ्री। अब हम इस फॉर्मूले में L is equals to R theta में आर की वैल्यू और थीटा की वैल्यू पुट करते हैं। ये मेरा आ जाएगा ट्वेंटी पाई बाय थ्री। तो मेरा length of minor arc of chord आ गई ट्वेंटी पाई बाय थ्री।